Hello friends, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही tasty, yummy, quick and instant recipe, उन चीज़ों से जो इजीली हमारे घर में अवेलेबल होते हैं। उसके लिए लिया मैंने चावल। चावल हमारे घर में हमेशा रहता है और ये है चावल का आटा। उसके अलावा धनिया पत्ती और करिया पत्ती है, एक प्याज बारीक कटा हुआ, कुछ हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट है, नमक है, जीरा, हल्दी, मिर्च पाउडर। सारी चीज़ें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। उसके अलावा तेल है और थोड़ा सा हींग है। इसमें आप चाहो तो और स्पाइसेस ऐड भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने 2 बड़े कटोरी पका हुआ चावल लिया है। अब मैं इसको डाल रही हूँ मिक्सी के जार में। आप चाहो तो स्पून से भी इसको मैश कर सकते हो, बट स्पून से मैश करने से उतना परफेक्ट रोटी नहीं बन पाएगा, इसलिए मैं इसको ग्राइंड कर रही हूँ। ग्राइंड करते समय मैंने 2-3 टीस्पून जितने पानी का इस्तेमाल किया था। अब ये ग्राइंड हो गया, इसको मैं निकाल रही हूँ मिक्सिंग बाउल में। निकाल के अब हम लोग इसमें डालेंगे सारी चीज़ें। इसका आटा बनाते समय हमें पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना। ये जो चावल हम लोगों ने ग्राइंड किया है, इसके मॉइस्चर से ही आटा बन के रेडी हो जाएगा। अब मैंने इसको निकाल लिया है बाउल में। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चावल का आटा। चावल का आटा मैंने 1 कटोरी डाला है, वो डिपेंड करता है कितना लगेगा या आपके चावल में कितना मॉइस्चर है। उसके बाद मैंने डाला अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टीस्पून, हरी मिर्च है 2-3, एक प्याज बारीक कटा हुआ है, हल्दी हाफ टी स्पून है, मिर्च पाउडर 1 टीस्पून है और ये है जीरा। उसके अलावा 2-3 पिंच जितना हींग है, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट है और धनिया पत्ती और करिया पत्ती को मैंने बारीक काट के डाला है। आप यहाँ पे चाहो तो वेजिटेबल्स को भी डाल सकते हो खीस के, जैसे गाजर, मूली या फिर आपके घर में कुकुम्बर है, आप उसको भी डाल सकते हो। अब मैं इसको अच्छे से सॉफ्ट आटा बना रही हूँ बिना पानी डाले। अगर आपको थोड़ा सा गीला लगता है तो चावल का आटा डाल देना, अगर आपको हार्ड लग रहा है तो 2-3 टीस्पून जितना पानी डाल सकते हो, बट आटा चिपचिपा नहीं होना चाहिए, इस तरीके से होना है। अब आटा बनके रेडी है। मैंने लिया एक पॉलीथीन। यहाँ पे मैंने तेल का जो पॉलीथीन होता है उसका इस्तेमाल किया है। आप चाहो तो बटर पेपर या एल्यूमिनियम फाइल या फिर केले के पत्ते का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैंने रोटी बनाना स्टार्ट कर लिया। आपको उतना आटा लेना है जितना बड़ा आपको रोटी बनाना है। मैं मीडियम साइज़ का बना रही हूँ। मैंने थोड़ा सा आटा लिया है, उसका गोला बनाया है, उसके ऊपर ऑयल डाल के हाथ से प्रेस करते हुए इसका एकदम अच्छे से पतला रोटी बनाऊंगी। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है और ना ही बहुत ज़्यादा मोटा बनाना है, मीडियम बनाना है। अब इसको हाथ से अच्छे से प्रेस करते हुए मैं रोटी बना रही हूँ। बेलन का इस्तेमाल नहीं करना है। इस तरीके से हाथ से बनाने से ये लुक वाइज भी बहुत अच्छा लगता है, बहुत अट्रैक्टिव भी लगता है। अब रोटी बन के रेडी है। मैंने तवा गर्म होने रख दिया है। तवे के ऊपर मैंने डाला है थोड़ा सा तेल। अब मैं डाल रही हूँ रोटी। पॉलीथीन के ऊपर बनाने से फ़ायदा ये होता है कि निकाल के डालने में आसानी होती है। अब मैं चारों तरफ ऑयल डाल के इसको अच्छे से क्रिस्पी होते तक पलटते हुए मीडियम हाई फ्लेम पे सेकूंगी। ये रोटी बहुत जल्दी बनती है और बहुत बहुत टेस्टी भी है। जब हमें कुछ अच्छा खाने का मन कर रहा हो और घर में कोई चीज़ अवेलेबल नहीं हो तो आप इसे बनाइए, बहुत अच्छा लगेगा और सबको पसंद भी आएगा। ये स्पेशली एक साउथ इंडियन डिश है, इसे akki roti कहा जाता है।
ये आप लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर किसी के लिए भी बनाओ, सभी के साथ बहुत अच्छा लगता है। इसके साथ आप कोई भी चटनी सर्व कर सकते हो या सिंपल सॉस के साथ भी ये बहुत अच्छा लगता है। अब इसे मैंने पलटते हुए एकदम क्रिस्पी होते तक अच्छे से सेक लिया है। अब ये बनके रेडी है। मैं इसे निकाल रही हूँ प्लेट में। निकाल के इसी तरीके से मैंने बाकी की रोटियाँ भी बना ली हैं। मैंने तवा पे तेल डाला है और एक रोटी को मैंने बना लिया है। बना के अब मैं उसको डाल रही हूँ तवे के ऊपर। डाल के आप चाहो तो इसे डायरेक्ट तवे के ऊपर भी कर सकते हो, बट तवे के ऊपर डायरेक्ट करने से एक दो रोटी के बाद तवा गर्म हो जाता है, फिर हाथ जलने का डर रहता है, इसलिए इसी तरीके से पॉलीथीन पे बनाइए। फिर तेल डाल के पलटना है। पलटने से पहले आप एक बार चेक ज़रूर कर लेना कि साइड से ये अच्छे से सीका है कि नहीं। जब अच्छे से सीख जाएगा उसके बाद पलटना। अब तेल डाल के ऊपर नीचे पलटते हुए क्रिस्पी होते तक इसको सेकना है। बस हमारा बहुत ही टेस्टी akki roti बनके रेडी है। इसे मैंने सर्व किया है टमाटो सॉस और अचार के साथ। अब आप भी इसे बनाइए। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.